अब देखो अगला, क्या पदार्थ अपनी अवस्था को बदल सकता है? अपने परीक्षण में हम जानते हैं कि जल पदार्थ की तीनों अवस्थाओं में रह सकता है। कौन कौन सी? ठोस जैसे बर्फ़ में, द्रव जैसे जल में और गैस जो जल वाष्प के रूप में। और अवस्था बदलने के दौरान पदार्थ के अंदर या क्या होता है, अवस्था के परिवर्तन से पदार्थ के कणों पर क्या प्रभाव पड़ता है, क्या हमें इन पदार्थों का उत्तर नहीं खोजना चाहिए? अब देखो ताप परिवर्तित परिवर्तन का प्रभाव, क्रियाकलाप एक पॉइंट बारह। एक बीकर में डेढ़ सौ ग्राम बर्फ़ का टुकड़ा लें एवं चित्र एक पॉइंट छः के अनुसार उसे प्रयोगशाला में प्रयुक्त थर्मामीटर को इस प्रकार लटका दें कि थर्मामीटर का बल्ब बर्फ़ को छू रहा हो। धीमी आंच पर बर्फ़ को गर्म करना शुरू करें। जब बर्फ़ पिघलने लगे तो तापमान को नोट कर लें। जब संपूर्ण बर्फ़ जल में परिवर्तित हो जाए तो पुनः तापमान नोट करें। ठोस से द्रव अवस्था में होने वाले परिवर्तन में परीक्षण को नोट करें। अब बीकर में एक कांच की छड़ डालें और हिलाते हुए गर्म करें जब तक जल उबले ना ना लगे। थर्मामीटर की माप पर बराबर नज़र रखें जब तक कि अधिकतर जल वाष्प न बन जाए। जल के द्रव अवस्था में गैसीय अवस्था में परिवर्तन में प्रेक्षण को नोट करें। ठोस के तापमान को बढ़ाने पर उसके कणों की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। गतिज ऊर्जा में वृद्धि होने के कारण कण अधिक तेजी से कंपन करने लगते हैं। ऊष्मा के द्वारा प्रदत्त की गई ऊर्जा कणों के बीच के आकर्षण बल को पार कर लेती है। इस कारण कण अपने नियत स्थान को छोड़कर अधिक स्वतंत्र होकर गति करने लगते हैं। एक अवस्था ऐसी आती है जब ठोस पिघलकर द्रव में परिवर्तित हो जाते हैं। जिस जिस न्यूनतम ताप पर ठोस पिघलकर द्रव अवस्था बन जाता है वह गलनांक कहलाता है। तो देखो इंपॉर्टेंट हो गया, गलनांक किसे कहते हैं? तो जिस न्यूनतम ताप पर तो ठोस पिघलकर द्रव में बदल जाता है तो वो क्या कहलाता है? गलनांक कहलाता है। देखो क्रियाकलाप में दे रखा है आपको। देखो जिसमें एक लोहे का स्टैंड है, इसमें एक थर्मामीटर ले रखा है और थर्मामीटर को बीकर की जो सतह है उसे थोड़ा ऊपर रखना है, उसमें बर्फ़ लेनी है और कांच की छड़ लेके उसे उसमें मिलाना और नीचे गैस की सहायता से उसे गर्म करना है। अब जब जब पिघलना स्टार्ट हो उस समय उसका तापमान नोट कर लेंगे। जब पूरी तरह पानी में बदल जाए द्रव अवस्था में तब उसका तापमान को नोट करना है और जब जलवाष्प में परिवर्तन होने लगे तो उस समय इसका नोट कर लेना। अब देखो आगे, किसी ठोस का गलनांक उसके कणों के बीच के आकर्षण बल के सामर्थ्य को दर्शाता है। अब देखो बर्फ़ का जो गलनांक है वो कितना होता है? दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह के केल्विन के होता है। और गलने की जो प्रक्रिया यानी ठोस से द्रव अवस्था में परिवर्तन को क्या कहते हैं? संगलन भी कहते हैं। किसी ठोस के गल, गलने की प्रक्रिया में तापमान समान रहता है, ऐसे में उसमें ऊर्जा कहाँ जाती है? देखो बर्फ़ का जो गलनांक है वो कितना होता है? दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह यानी सौ डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। नहीं, जीरो डिग्री सेल्सियस, दो सौ तिहत्तर केल्विन बराबर, ठीक है। अब देखो कुछ मान दे रखा है, जैसे तापमान का जो अंतर है ऐसा ही मात्र केल्विन होता है और जीरो बराबर कितना होता है? दो सौ तिहत्तर केल्विन, मतलब जीरो डिग्री सेल्सियस पे बर्फ़ क्या है? जल में परिवर्तित हो जाती है, या फिर दो सौ तिहत्तर केल्विन, इनका मान बराबर होता है, मतलब एक डिग्री बराबर दो सौ तिहत्तर केल्विन। अब सुविधा के अनुसार दशमलव पूर्ण तरह से हटाने के बाद जो एक जीरो डिग्री बराबर कितना होता है? दो सौ तिहत्तर केल्विन। ताप की ताप की माप केल्विन से जो सेल्सियस में बदलने के लिए हमें क्या करना है, दो सौ तिहत्तर को घटा देना है। अगर मापने के लिए केल्विन से सेल्सियस में बदलना है तो दो सौ तिहत्तर को घटा देंगे, और सेल्सियस से जो केल्विन बदलते हैं तो उसमें क्या दो सौ तिहत्तर को जोड़ देना है। अब सेल्सियस मान है और केल्विन में बदलना है तो उसमें दो सौ तिहत्तर जोड़ देना है। अब आगे देखो, गलने के प्रयोग की प्रक्रिया के दौरान आपने ध्यान दिया होगा कि गलनांक पर पहुंचने के बाद क्या है, जब तक संपूर्ण बर्फ पिघल नहीं जाती है ताप नहीं बदलता है। बीकर को ऊष्मा प्रदान करने के बावजूद भी ऐसा ही होता है। कणों के पारस्परिक आकर्षण बल को वशीभूत कर करके पदार्थ की अवस्था को बदलने में इस ऊष्मा का उपयोग होता है। चूँकि तापमान में बिना किसी तरह की वृद्धि दर्शाए इस ऊष्मीय पदार्थ को बर्फ अवशोषित कर लेती है। यह माना जाता है कि जो यह बीकर में ली गई सामग्री में छुपी रहती है, जिसे गुप्त ऊष्मा कहते हैं। यहाँ गुप्त ऊष्मा का अभिप्राय छुई छिपी हुई है ऊष्मा से है। देखो गुप्त ऊष्मा क्या है, जो सामग्री ली जाती है उसमें जो देखो गुप्त ऊष्मा क्या होती है, जिस सामग्री में जो ऊष्मा छुपी होती है उसे हम क्या कहते हैं, गुप्त ऊष्मा कहते हैं। जैसे आगे देखो, वायुमंडलीय दाब पर एक केजी ठोस को ऊष्मीय गलनांक पर बदलने में के लिए जितनी ऊष्मीय ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे संगलन की प्रसुप्त ऊष्मा कहते हैं। और जीरो डिग्री सेल्सियस यानी दो सौ तिहत्तर केल्विन पर जल के कणों की जो ऊर्जा है उसे तापमान पर बर्फ़ के कणों की ऊर्जा से अधिक होती है। जब हम जल में ऊष्मीय ऊर्जा देते हैं तो कण अधिक तेज़ी से गति करते हैं और एक निश्चित ताप पर पहुंचकर कणों में इतनी ऊर्जा आ जाती है कि वे परस्पर आकर्षण बल को तोड़कर स्वतंत्र हो जाते हैं। इस तापमान पर द्रव गैस में बदलना शुरू हो जाते हैं। वायुमंडलीय दाब पर वह तापमान जिस पर द्रव उबलने लगता है उसे इसका क्वथनांक कहते हैं। देखो क्वथनांक क्या है, वायुमंडलीय दाब पर वह ताप जिस पर द्रव क्या है उबलने लगे उसे क्या कहते हैं, क्वथनांक कहते हैं। देखो क्वथनांक समष्टि गुण है, द्रव के सभी कणों को इतनी ऊर्जा मिल जाती है कि वे वाष्प में बदल जाते हैं। अब देखो जल के लिए यह ताप दो तीन सौ तिहत्तर केल्विन सौ डिग्री सेल्सियस मतलब दो सौ तिहत्तर प्लस सौ बराबर तीन सौ तिहत्तर केल्विन होता है। अब जल वाष्प में बदलने का जो गुण है वो कितना होता है, तो देखो सौ डिग्री सेल्सियस या तीन सौ तिहत्तर केल्विन होता है। क्या आप वाष्प की गुप्त ऊष्मा को परिभाषित कर सकते हैं? इसे उसी तरह परिभाषित कीजिए जैसे हमने संगलन की ऊष्मा प्रसुप्त ऊष्मा को परिभाषित किया है। तीन सौ तिहत्तर केल्विन सौ डिग्री ताप पर भाप अथवा वाष्प के कणों में उसी ताप पर पानी के कणों की अपेक्षा अधिक ऊर्जा होती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि भाप के कणों ने वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा के रूप में अतिरिक्त ऊष्मा समावेशित कर ली है। अब देखो ठोस अवस्था को गर्म करेंगे तो द्रव में और द्रव को गर्म करेंगे तो गैसीय अवस्था में। अब गैसीय अवस्था को ठंडा करेंगे तो द्रव में और द्रव को जब गर्म करेंगे ठंडा करेंगे तो वो ठोस में परिवर्तित हो जाता है। अंततः हम यह कह सकते हैं कि ताप बदलने पर क्या है, पदार्थ का एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बदल सकते हैं। हमने सीखा कि गर्म करने पर पदार्थ की अवस्था बदल जाती है। गर्म होने पर ये ठोस के द्रव और द्रव से गैस बन जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसा पदार्थ हैं जो द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए बिना क्या है ठोस में सीधे गैसीय अवस्था में या वापस ठोस में बदल जाते हैं। इसके लिए क्रियाकलाप तेरह जिसमें देखो, थोड़ा सा कपूर लें और इसे चूर्ण करके चीनी की प्याली में डाल दें। एक कीप को उल्टा करके इस प्याली के ऊपर रख दें। इस कीप के एक सिरे पर रुई का एक टुकड़ा रख दें, जैसा कि चित्र एक पॉइंट सात में दर्शाया गया है। अब धीरे धीरे गर्म करें और ध्यान दीजिए। अब देखो इसमें क्या करना है, एक कीप लेनी है, उसके मुँह के ऊपर रुई को रख देना है, उसे उल्टा जो कीप लगा के उसके जो नीचे एक चीनी मिट्टी की जो प्याली लेनी है उसके अंदर क्या डाल देना, कपूर डाल देना। और जैसे ही हम कपूर को गर्म करेंगे तो वो क्या है, सीधे ठोस से किसमें भाप में बदल जाएगा और रुई के कारण क्या है वो भाप की अवस्था बाहर नहीं ले जा पाती और वो वापस पुनः किसमें बदल जाती है, इसकी दीवारों पर ठोस के रूप में। तो इस जो गल ऊर्ध्वपातन कहते हैं, जिसमें क्या ठोस बिना द्रव में बदले गैस में और गैस बिना ठोस में बदले द्रव, द्रव में बदले ठोस में परिवर्तित हो जाती है। तो ये गुण जो है ऊर्ध्वपातन कहलाता है। इस अवस्था में परिवर्तित हुए बिना ठोस अवस्था से सीधे क्या गैस में बदलने की प्रक्रिया को हम ऊर्ध्वपातन कहते हैं। जब देखो द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए बिना ठोस अवस्था सीधे गैस में बदलने की प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन कहते हैं और, और गैस से सीधे ठोस की प्रक्रिया में जो बदलने की प्रक्रिया को निक्षेपण कहते हैं। अब देखो दाब परिवर्तन का प्रभाव क्या है। हम जानते हैं कि घटक कणों के बीच की दूरी में अंतर होने के कारण पदार्थ की विभिन्न अवस्थाओं में अंतर होता है। किसी सिलेंडर में भरी गैस पर दाब लगाने पर, संपीड़न करने पर क्या होगा? क्या इसके कणों के बीच की दूरी कम हो जाएगी? क्या आपको लगता है कि दाब बढ़ाने या घटाने से पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन हो सकता है? तो देखो तीन हमें सिलेंडर लेने और उसमें क्या है, तीनों अवस्था के पदार्थ लेने, ठोस, द्रव और गैस, और फिर उसमें दबाना है पिस्टन की सहायता से। तो देखो ठोस में तो दबाव का कोई असर नहीं होगा, लेकिन जो द्रव अवस्था में उसमें से थोड़ा कम और सबसे ज़्यादा क्या होगा, दाब के कारण जो गैसीय अवस्था है वो ज़्यादा संपीड़ित होगी या सिकुड़ सकती है। अब देखो दाब के बढ़ने और ताप के घटने से द्रव में घटने से द्रव गैस द्रव में बदल सकती है। क्या आप सी ओ टू के बारे में सुना है? इसे उच्च दाब पर संग्रहित किया जा सकता है। जब वायुमंडलीय दाब का माप एक एटमॉस्फेयर ए टी एम हो तो ठोस सी ओ टू द्रव अवस्था में आए बिना सीधे क्या गैस में परिवर्तित हो जाती है। यही कारण है कि ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ ड्राई आइस कहते हैं। इस तरह से हम कह सकते हैं कि पदार्थ की अवस्थाएं ठोस, द्रव और गैस दाब और ताप के कारण तय होती हैं। जैसे देखो जब ठोस को सगलन जब गर्म किया जाता है तो द्रव में बदल जाता है, द्रव को जब गर्म किया जाता है तो वाष्पीकरण जो गैस में परिवर्तित हो जाती है, और गैस को जब ठंडा किया जाता है तो निक्षेपण या ठोस में परिवर्तित हो जाती है। लेकिन जब द्रव को ठंडा करते हैं तो वो किसमें ठोस में बदल जाती है, और ठोस को जब सीधे ही गर्म करते हैं तो वो सीधे ही किसमें गैस में बदल जाती है, और इसको उनको ऊर्ध्वपातन कहते हैं। और गैस को जैसे ही हम क्या एकत्रित करते हैं, संघनित करते हैं, इसे संघनन कहते हैं, जो द्रव में परिवर्तित हो जाती है। ये क्या तीनों अवस्थाएं के बीच का संबंध है, ठीक है। अब देखो कुछ प्रश्न दे रखा है, निम्नलिखित ताप को सेल्सियस में बदलना है, जैसे 300 केल्विन या फिर पाँच सौ तिहत्तर केल्विन दे रखा है, तो इसको बदलने के लिए हमें पता है कि, कि एक डिग्री में कितने जीरो डिग्री सेल्सियस बराबर तीन सौ तिहत्तर केल्विन होता है। तो हमें तीन सौ केल्विन में से क्या करना है, सेल्सियस बदलने के लिए दो सौ तिहत्तर को घटा देना, तो हमारा उत्तर इसका होगा सत्ताईस। और दूसरा है पाँच सौ तिहत्तर में से दो सौ तिहत्तर घटाने पर उत्तर आएगा तीन सौ। अब अगला देखो, निम्नलिखित ताप पर जल की भौतिक अवस्थाएं क्या होगी। जब ये दे रखा है दो सौ पचास डिग्री सेल्सियस, दो सौ पचास डिग्री पर क्या जल क्या होगा, वाष्प अवस्था में होगी, और सौ डिग्री पर क्या होगा, जल द्रव अवस्था में होगा, और उबल रहा होगा एवं वाष्प में परिवर्तित हो रहा होगा। अब देखो, किसी भी पदार्थ की अवस्था परिवर्तन के दौरान तापमान स्थिर क्यों रहता है? तो इसके लिए देखो, किसी पदार्थ का तापमान बढ़ाने पर वह दूसरी अवस्था में परिवर्तित होने प्रारंभ कर देता है। एक निश्चित ताप के बाद ताप स्थिर हो जाता है, क्योंकि अब समस्त ऊर्जा अवस्था परिवर्तन के काम आती है। ऐसा तब तक होता रहता है जब तक पदार्थ वह अवस्था से दूसरी अवस्था में पूर्ण रूप से परिवर्तित न हो जाए। इस ऊष्मा को पदार्थ की गुप्त ऊष्मा कहते हैं। अगला देखो, वायुमंडलीय गैसों को द्रव में परिवर्तित करने के लिए कोई विधि सुझाइए। तो इसके लिए देखो, पदार्थ की अवस्था दाब व ताप पर निर्भर होती है। अंततः वाष्प अवस्था में ताप कम करके व दाब बढ़ाकर अवस्था परिवर्तन किया जा सकता है। वायुमंडलीय गैस ऊंचाई पर होती है जहां ताप कम होता है। ताप कम होने के कारण गैसें संघनित होकर बादलों में बदल जाती हैं और द्रव की छोटी छोटी बूंदों में मिलकर बना लेता है।